वेलकम दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। इस क्वेश्चन में क्या दिया है ये देखेंगे हम। उभय उत्तक, उभय उत्तेजक विन्यास अर्थात कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन यदि बीटा इक्वल हंड्रेड और बेस करंट 50 माइक्रो एम्पियर है तो अल्फा का मान निकालिए। ठीक है दोस्तों, तो हमने क्या पढ़ा था, बीटा का अल्फा अपान वन माइनस अल्फा, ठीक है, ये फार्मूला पढ़ा था दोस्तों हमने। अब यहीं पर क्या है, अल्फा का मान निकालना है हमें, तो बीटा की वैल्यू दी हुई है, इसमें वैल्यू पुट कर देंगे तो क्या निकलेगा, चलो इसके नीचे कुछ नहीं, मतलब क्या है, एक है। तो यदि अब हम क्या निकालेंगे, हमारे पास बीटा का मान दिया है और बेस करंट का मान दिया है तो अल्फा का मान हम निकाल सकते हैं। तो एक और फार्मूला है दोस्तों, एक और फार्मूले से हम इसे निकालेंगे। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे ये देखेंगे हम। इसका फार्मूला देखो, यहाँ पर फार्मूला कैसा निकालेंगे हम, बीटा इक्वल क्या होता है, आई सी अपान आई बी होता है। ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास क्या क्या दिया है, बीटा का मान दिया है और बेस करंट का मान अर्थात आई बी का मान हमारे पास दिया है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो आई सी का मान निकाल लेंगे, क्योंकि हमें आई सी का मान पता है नहीं। तो आई सी इक्वल क्या होता है दोस्तों, आई सी इक्वल होता है बीटा इंटू आई बी, और बीटा का मान कितना दिया है हमारे पास, हंड्रेड दिया है। ठीक है, आई बी का मान कितना दिया है, फिफ्टी। तो कितना हो गया टोटल दोस्तों, ये हो गया फाइव, पाँच हज़ार। ठीक है, फाइव थाउजेंड हो गया। अब ये जो निकल गया आपका आई सी का मान, इसी मान को हम क्या करेंगे, इसमें पुट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अल्फा का जो मान निकालना है हमें, तो अल्फा बराबर क्या होता है, बीटा अपान वन प्लस बीटा होता है अल्फा का मान। ठीक है, इस फार्मूले में मान रखेंगे दोस्तों हम सबसे पहले तो। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये हो गया आपका, यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं हम, ठीक है, हंड्रेड अपान वन प्लस हंड्रेड, तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपान वन ज़ीरो वन, मतलब एक सौ एक। तो जब भी आप इसको भाग देंगे हम, तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन। तो ये अल्फा का मान कितना निकल गया दोस्तों, ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन, अर्थात इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा गुण सुरक्षा रिले के लिए आवश्यक नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन देखेंगे सबसे पहले तो सेंसिटिविटी, सिलेक्टिविटी और सहनता मतलब कंपेक्टेंस, और फोर्थ है आपका गति। तो निम्न में से कौन सा गुण सुरक्षा रिले के लिए आवश्यक नहीं है? तो ये है कंपेक्टेंस, ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उच्च वोल्टता हाई टेंशन केबल की कोर चालक कुचालक पदार्थों से आच्छादित रहती है, इसके उपरांत निम्न में से कौन सा सही क्रम में कोर के ऊपर रहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हम देखेंगे। एक तो है संस्तरण, आच्छादन, कवच और स्विमिंग। सेकंड है कवच, आच्छाद, सर्विंग और संस्तरण, अर्थात आर्मोरिंग, शीथ और सर्विंग और बीडिंग। फोर्थ है आपका शीथ, सर्विंग, बीडिंग और आर्मोरिंग। फोर्थ है शीथ, बीडिंग, आर्मोरिंग और सर्विंग, अर्थात आच्छाद, संस्तरण, कवच और सर्विंग। तो एक हाई टेंशन केबल जो है उसमें कुचालक पदार्थ की जो लेयर होती है स्टेप बाय स्टेप, वो क्या होती है? तो सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले होता है शीथ, उसके बाद होगा आपका बीडिंग, उसके बाद होगा आपका आर्मोरिंग, आर्मोरिंग और उसके बाद होगा आपका सर्विंग। यदि ये सीक्वेंस है जिसका, तो ऑप्शन सही होगा, तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। दिष्टधारी जनित्र अर्थात dc generator में उत्पन्न विद्युत वाहक बल अर्थात ईएमएफ का मान जानने के लिए निम्न में से क्या मालूम होना आवश्यक है? तो ऑप्शन फर्स्ट देखेंगे, फ्लक्स चालकों की संख्या, गति और समांतर परिपथ। सेकंड है फ्लक्स, गति और कुंडलन का प्रकार अर्थात flux, speed and any types of windings. इसमें दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? यार राइट आंसर देखेंगे, क्योंकि यहाँ dc generator की बात की जा रही है और इसमें ईएमएफ की बात की जा रही है। तो ईएमएफ का जानने के लिए निम्न में से क्या होना आवश्यक है? एक तो फ्लक्स फाई होना बहुत जरूरी है, फिर है number of conductor, number of conductor बिल्कुल सही है, फिर है स्पीड, स्पीड भी पता रहना चाहिए, और फिर है समांतर पथों की संख्या। तो ये कैसे फार्मूले से निकालेंगे हम? तो dc generator का फार्मूला क्या होता है? A V equal P phi Z N upon sixty A. ये जो फार्मूला है दोस्तों ई बी का, इस फार्मूले में, इस फार्मूले के माध्यम से क्या करेंगे हम, ज्ञात कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। घरेलू उपभोक्ता जिनके पास, घरेलू उपभोक्ता जिनके पास अधिक प्रकाश और पंखों का भार है, कौन सा प्रशुल्क अर्थात टैरिफ सबसे अधिक उपयोगी होगा? तो क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर देखेंगे हम। सबसे पहले ऑप्शन देख लेते हैं क्या है। एक समान दर अर्थात फ्लैट रेट टैरिफ, सेकंड है tariff based on maximum demand, third है स्लाइडिंग स्केल टैरिफ और फोर्थ है आपका टू पोर्ट टैरिफ जिसे द्विदर टैरिफ भी कहा जाता है। तो घरेलू उपभोक्ता के लिए कौन से टैरिफ का यूज़ करते हैं हम, ये देखेंगे। तो घरेलू उपभोक्ताओं के लिए, घरेलू जो है डोमेस्टिक कंज्यूमर के लिए वो यूज़ किया जाता है सर्पी स्केल प्रशुल्क अर्थात स्लाइड स्केल टैरिफ। थर्ड इसका ऑप्शन सही होगा, slide scale tariff. Next question देखेंगे हम। एक आरएलसी परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा निम्न व्यंजक से प्रदर्शित होता है, I equal I sine omega T. तो निम्न में से कौन सा व्यंजक वोल्टता को प्रदर्शित करेगा? तो वोल्टेज को प्रदर्शित क्या करेगा? तो V इक्वल क्या हो जाएगा, V कॉस या साइन ओमेगा टी। तो देख लेते हैं यहाँ पर, ये यदि वी साइन ओमेगा टी कहीं लिखा होगा तो समझ जाना आप, तो यहाँ पर तो एंगल भी ऐड हो जाएगा फिर तो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहले ऑप्शन देखते हैं, V sine omega T minus pi by two, second है V sine omega T plus phi, ठीक है, तो ये थीटा एंगल होगा। थर्ड है वी साइन ओमेगा टी और फोर्थ है V sine omega minus theta. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये जिसा हमने फार्मूला बनाया ये फार्मूला इसी बेस्ड पर है, तो V equal V sine omega T plus angle हो जाएगा, अल्फा एंगल। नेक्स्ट देखेंगे हम, एक प्रेरणी मोटर में रोटर निवेश अर्थात रोटर इनपुट 600 वाट है और सर्पी विसर्पी जो है जिसे बोलते हैं स्लिप, इसे विसर्पी कहा जाता है, फोर परसेंट है, तो रोटर ताम्र हानि अर्थात रोटर कॉपर लॉस कितने होंगे, बारह वाट, चौबीस वाट, पंद्रह वाट या दस वाट। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों चौबीस वाट। अब ये कैसे निकलेगा ये देखेंगे हम। तो दोस्तों इसका एक सॉल्यूशन है, इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो हमें पता चल जाएगा। इसमें रोटर का इनपुट कितना दिया है, 600 वाट दिया है, स्लिप कितना दिया है, चार परसेंट। तो इसका जो फार्मूला है रोटर कॉपर लॉस का, तो रोटर कॉपर लॉस क्या होता है, रोटर कॉपर लॉस ये होता है slip into rotor input, rotor input, ये फार्मूला होता है दोस्तों। अब यहाँ पर इस पे फार्मूले मान रखेंगे तो स्लिप कितना दिया है हमारे पास, चार परसेंट दिया है, तो चार बटे सौ हो गया। और रोटर इनपुट कितना दिया है, सिक्स हंड्रेड दिया है, तो ये डबल जीरो से ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो छः चौं कितना हो जाएगा चौबीस, तो ये ट्वेंटी फोर, तो ये ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा आपका वाट हो जाएगा दोस्तों। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं इसे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, एक फेज शक्ति नापने वाले डायनेमोमीटर अर्थात watt meter, dynamometer type watt meter के संबंध में कौन सा कथन सही है। ऑप्शन देखेंगे, दबाव कुंडली अधिक प्रेरण है और प्रतिरोध कम है। सेकंड है दबाव कुंडली में अधिक प्रतिरोध और न्यूनतम प्रेरण रोध है, अर्थात the pure coil has high resistance and negligible inductance. Third है धारा कुंडली में अधिक फेरे और प्रतिरोधक है। फोर्थ है धारा कुंडली में कम प्रतिरोध है और भार के साथ समांतर में जुड़ी है। तो इसमें सिंगल फेज पावर मापने वाले जो डायनामीटर टाइप वाट मीटर की बात की गई है, तो इसके संबंध में कौन सा कथन सही है, मतलब ट्रू जो है, सत्य जो है, वही कथन देखना है। तो इसमें क्या होता है, एक तो वाट मीटर में एक तो सीसी कॉइल होती है अर्थात करेंट कॉइल और पीसी कॉइल पोटेंशियल कॉइल होती है। तो सीसी कॉइल और पीसी कॉइल ये दोनों कॉइल होती है दोस्तों। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे इसका डायग्राम कैसा बनता है। इसका डायग्राम इस टाइप से बनता है दोस्तों, और यहाँ से इस टाइप से, ठीक है।
इस टाइप से इसका डायग्राम बनता है। तो ये सीसी कॉइल, ये पीसी कॉइल। अब हम ये देखेंगे कि डायनोमीटर टाइप वाट मीटर जो है इसका रिलेशन क्या होता है। इसका रिलेशन होता है सिंपल सा, इसका ऑप्शन होगा दबाव कुंडली में अधिक प्रतिरोध और न्यूनतम प्रेरण रोध, the pressure coil has high resistance and negligible inductance. तो रेजिस्टेंस हाई हो जाएगा और इंडक्टेंस एल क्या हो जाएगा, नेग्लिजिबल हो जाएगा, मतलब कि लो हो जाएगा। इसीलिए तो रेजिस्टेंस हाई और इंडक्टेंस क्या हो जाएगा आपका, लो हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। एक उत्पादन संयंत्र में जुड़ा हुआ भार अर्थात connected load five into ten to the power three kilowatt है और अधिकतम demand twenty into ten to the power eight six है, ten to the power six watt है, तो प्रति वर्ष sixty into ten to the power six unit उत्पन्न होती है, तो संयंत्र का मांग गुणांक कितना होगा? अर्थात डिमांड फैक्टर निकालना है। इसमें क्या निकालना है दोस्तों, डिमांड फैक्टर निकालना है। और डिमांड फैक्टर का फार्मूला क्या होता है, पहले तो ये देखेंगे हम। दोस्तों इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, इसका एक फार्मूला है, इस फार्मूले बेस पे इसको सॉल्व करेंगे हम। सबसे पहले देखेंगे हम कि डिमांड फैक्टर बराबर क्या होता है। तो डिमांड फैक्टर का जो फार्मूला है ये होता है आपका maximum demand, maximum demand upon connected load, ये इसका फार्मूला है। अब इस फार्मूले में हम वैल्यू पुट कर देंगे तो डिमांड फैक्टर निकल जाएगा आपका, मतलब शक्ति मांग। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आप हमें यहाँ पर मान दिया है यूनिट, प्रति वर्ष यूनिट उत्पादन कितना उत्पन्न होता है। तो इसका जो फार्मूला है मतलब कि ईयरली एवरेज लोड, तो प्रति वर्ष जो एवरेज जो लोड है तो ये हो जाएगा ईयरली एवरेज लोड, ये सेकेंड फार्मूला होगा दोस्तों, इसमें मान पुट करेंगे हम तो ये हो जाता है ईयरली एवरेज लोड का फार्मूला है नंबर ऑफ यूनिट किलोवाट में, किलोवाट हावर में, तो नंबर ऑफ यूनिट किसमें होगा, किलोवाट हावर में, के डब्ल्यू एच में, अपान क्या हो जाएगा सत्तासी साठ हावर्स, मतलब एक साल में कितने घंटे होते हैं, 8760 घंटे होते हैं दोस्तों। इतने घंटे इतने हावर्स में क्या करना पड़ेगा, इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो इस फार्मूले में आप वैल्यू पुट करिए, ये फर्स्ट फार्मूला, ये सेकंड फार्मूला, आपका आंसर निकल आएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। एक उच्च वोल्टता केबल में आर्द्रता का प्रवेश निम्न में से किससे रोका जाता है? तो ऑप्शन है सर्विंग, कवच, वल्किने, वल्कीनीकृत बिटमन अर्थात वल्केनाइज्ड बिटुमेन। ऑप्शन फोर इसमें दिया है धातु आच्छाद मतलब मेटल शीथ। तो हमें पता है हाई केबल एचवी वाले जो एचवी जो केबल होते हैं, हाई वोल्टेज जो केबल होते हैं, उनमें जो मॉइस्चर है, आर्द्रता को प्रवेश न करने के लिए रोका जाता है, तो ये वल्केनाइज्ड बिटुमिन रबर का यूज़ किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आइए नियम के अनुसार उच्च दाब लाइन हाई वोल्टेज लाइन में सबसे नीचे वाले तार की जमीन से दूरी सबसे कम नहीं होनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन देखते हैं, 16 फीट, 15 फीट, 18 फीट या 20 फीट। तो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी जो रूल है, आई रूल, इसके अनुसार हाई वोल्टेज जो लाइन है, जो एचवी लाइन है, हाई वोल्टेज लाइन, इसका जमीन से मतलब धरातल से जो इसका डिस्टेंस होगा, तो ये आपकी हाई वोल्टेज लाइन हो गई और ये जमीन की सतह हो गई। तो यहाँ से दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना होगा? तो डिस्टेंस कितना होना चाहिए? 20 फीट होना चाहिए दोस्तों, धरातल से 20 फीट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, धारक स्टार्ट मोटर में सहायक कुंडलन धारा और प्रमुख कुंडलन धारा के बीच का कोण कितना होता है? ऑप्शन ए है 90 यांत्रिक डिग्री पश्च अर्थात 90 मैकेनिकल डिग्री लेगिंग, सेकंड है 90 इलेक्ट्रिकल डिग्री लीडिंग और थर्ड है आपका 90 इलेक्ट्रिकल डिग्री लेगिंग, फोर्थ है आपका 120 इलेक्ट्रिकल डिग्री लीडिंग। लीडिंग मतलब अग्रगामी और लेगिंग मतलब पश्चगामी होता है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर स्टार्टर की बात की जा रही है, तो स्टार्टर के बीच में जो है करंट के बीच में जो एंगल बनेगा ये कितना बनेगा दोस्तों? ये बनेगा 90 डिग्री इलेक्ट्रिकल लीडिंग बनेगा, मतलब 90 degree electrical leading. Next question है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी कुंडली की सेल्फ इंडक्टेंस अधिक होने पर क्या प्रभाव पड़ता है? स्वप्रेरण की जो क्रिया है उसमें क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन है कम ईएमएफ उत्पन्न होगी, ऑप्शन बी है स्थायी धारा स्थापित होने में अधिक विलंब होगा, ऑप्शन सी है वेबर फेरा कम होंगे और अधिक फ्लक्स बल बढ़ाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? क्योंकि किसी भी कॉइल में सेल्फ इंडक्टेंस अधिक होगा तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, सबसे ज़्यादा तो इफेक्ट क्या पड़ेगा? तो सबसे ज़्यादा क्या है, ग्रेटर जो है delay in stabilising steady current, मतलब कि स्थायी धारा स्थापित होने में अधिक विलंब होगा, क्योंकि वहां पर क्या है, सेल्फ इंडक्टेंस इंड्यूस्ड हो गया है। तो सेल्फ इंडक्टेंस इंड्यूस होगा तो जो ईबी है, बैक ईएमएफ का मान जो है, अर्थात उसमें जो सेल्फ इंडक्टेंस ईएमएफ उत्पन्न हुआ है वो लेंज के नियम से हुआ है। किसके नियम से हुआ है? लेंज के नियम के अनुसार हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, एक फेस फोर वायर तंत्र में न्यूट्रल वायर का अनुप्रस्थ परिच्छेदित मतलब क्रॉस सेक्शन क्षेत्र कितना होगा? इसका ऑप्शन देखेंगे हम। ऑप्शन है बाहरी तार के बराबर, ऑप्शन बी है बाहरी तार का आधा, ऑप्शन सी है बाहरी तार का दो गुना, ऑप्शन डी है बाहरी तार का जीरो पॉइंट सेवन फाइव गुना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या होता है? बाहरी तार का आधा। तो जितना भी है half of cross section as outer wire, तो जो वायर होगा मेन वायर का हाफ होगा, मतलब कितना होगा? आधा होगा। ये हमें याद रखना है दोस्तों। तो ये जो न्यूट्रल वायर की बात की जा रही है, ठीक है दोस्तों। और तो दोस्तों न्यूट्रल वायर का जो कलर क्या होता है, न्यूट्रल वायर का कलर और अर्थ वायर का कलर, ठीक है। तो अर्थ वायर का क्या होता है? ग्रीन कलर होता है, न्यूट्रल वायर का ब्लैक, ठीक है, और जो लाइट वाले वायर है उसका रेड होता है। ये हमें याद रखना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई क्या है? स्पेसिफिक ग्रे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की इकाई क्या होती है? विशिष्ट प्रतिरोध। ऑप्शन है ओम मीटर, ऑप्शन बी है ओम प्रति मीटर वर्ग, ऑप्शन सी है ओम और ऑप्शन डी है इसका ओम प्रति मीटर। तो इसका राइट आंसर होगा ओम पर मीटर। क्या हो जाएगा? ओम पर मीटर, ठीक है दोस्तों। या तो ओम मीटर इनवर्स भी हो सकता है, ये भी ध्यान देना है आपको दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक 10 वोल्ट की Battery जिसका आंतरिक रेजिस्टेंस 2 ओम है, एक भार प्रतिरोध आरएल से जुड़ा है, तो शक्ति का अधिकतम स्थानांतरण स्रोत से भार की ओर तब होगा जब आरएल का मान होगा। तो आरएल का मान क्या होगा दोस्तों? इसका फार्मूला है, हम निकाल सकते हैं इसका मान। दोस्तों इस क्वेश्चन में हम दो फार्मूला यूज करेंगे। तो 10 वोल्ट की Battery है, इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है? 2 ओम है, मतलब आर आई का मान कितना हो जाएगा? 2 ओम है। Battery वोल्ट कितना है? 10 वोल्ट, ठीक है। हमें किसका मान निकालना है? आर एल का मान निकालना है। तो सबसे पहले जो फार्मूला लगाएंगे हम, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दो फार्मूले यूज किए जाएंगे। तो सबसे पहले I L का मान जो है निकालेंगे तो वो होता है वी अपान आर आई। तो वी का मान कितना दिया हमारे पास? 10 दिया है। आर आई का मान कितना दिया है? 2 दिया है। तो ये कितना हो गया? I L का मान 5, ठीक है, 5 निकल गया। अब हम क्या करेंगे, दूसरा फार्मूला लगाएंगे एक आर एल का। तो आर एल का कौन सा फार्मूला दूसरा लगाएंगे दोस्तों? देखो यहाँ पर ये फार्मूला है I L equal, ये हो जाएगा आपका N V upon R L.
ठीक है, पाँच एम्पियर निकाल लिए हैं, हम इसे फिर से देखते हैं आगे। तो I L हमने निकाल लिए हैं, तो ये I L equal क्या हो गया आपका, N V upon R L. N का मान कितना एक ही है, वी कितना दिया दस दिया है, और आर एल का मान हमें निकालना है। लेकिन I L का मान कितना दिया, पाँच दिया है, हमने पाँच निकाले ना I L का मान। तो अब ये इसमें क्या करेंगे, तीरे गुणा कर देंगे, तो ये जो आर एल का मान हो जाएगा ये दस बटे पाँच हो जाएगा, तो पाँच दुआ दस, तो आर एल का मान कितना निकल गया, दो। कितना निकल गया, दो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, दो ओम। तो आर एल का मान कितना निकाला, टू ओम। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम वैल्यू पुट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। एक थ्री फेज स्रोत से समान बाधाएं मतलब इक्वल इंपिडेंस जेड स्टार में जुड़ी है, यदि उन्हें डेल्टा में जोड़ दिया जाए तो परिणाम क्या होगा? लाइन धारा कम होगी, फेज धारा बढ़ेगी, या शक्ति उपयुक्त कम होगा, या शक्ति उपयुक्त बढ़ेगा। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा शक्ति उपयुक्त बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक कैथोड रे ऑसिलोग्राफ में समय धार मतलब टाइम बेस्ड तरंग जो वेव फॉर्म है कैसा होता है? तो ऑप्शन है ज्यावक्री, टू है वक्री। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? एक कैथोड रे ऑसिलोग्राफ में ये जो टाइम बेस है इसके रूप में वेव शेप कैसा होगा इसका, ये होता है सॉटूथ होता है दोस्तों। सही आंसर होगा इसका सॉटूथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, पिंजर मोटर में स्वपरिणामित स्टार्टर मतलब ऑटो ट्रांसफार्मर या ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर जिसका रूपांतरण अनुपात ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो एन है का उपयोग किया जाता है, तो उससे उत्पन्न जो टार्क है और सीधे प्रारंभ करने मतलब डायरेक्ट स्टार्टिंग का बल का जो रेशियो होगा वो क्या होगा? तो ऑप्शन ए है एन, ऑप्शन बी है वन अपान एन, सी है वन अपान एन स्क्वायर। तो इसमें टी इज प्रोपोर्शनल टू क्या होता है दोस्तों, एन स्क्वायर होता है, ये फार्मूला है। टॉर्क किसके प्रोपोर्शनल होता है, स्पीड के वर्ग के। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, in hard gap, in horn gap type of lightning arrester the arc move along to horn due to electromagnetic field and heat of the arc. Second option है electromagnetic field and electrostatic field, C है electrostatic field and heat of the arc, और फोर्थ है heat of the arc only. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट होगा हॉर्न गैप वाला लाइटनिंग अरेस्टर की बात कर रही है, तड़ित चालक की बात की जा रही है, तो वो आर्क को मूव करता है, कैसे करता है, electromagnetic field and heat of the arc. इसका फर्स्ट ऑप्शन सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, श्रेणी और समांतर आरएलसी अनुनादी परिपथ मतलब रेजोनेंट सर्किट दोनों में से कौन सा समान गुण होता है? तो कौन सी इक्वल प्रॉपर्टी है? ऑप्शन देखेंगे, दोनों में अधिकतम धारा प्रवाहित होगी, दोनों में प्रतिबाधा न्यूनतम होगी, या दोनों में शक्ति गुणक एक होगा, या दोनों का धारा प्रवाह अधिक हो जाएगा, बोथ मैग्नीफाई करंट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा power factor is unity on the both cases. तो आरएलसी में देखो रेजोनेंस कंडीशन में क्या होता है, एक्सएल इक्वल एक्सी होता है, ठीक है, हमें पता है। और ये सीरीज और पैरेलल की बात की जा रही है, तो दोनों कंडीशन में क्या हो जाएगा, पावर फैक्टर इक्वल होगा, वन होगा, यूनिटी होगा। कितना होगा पावर फैक्टर? पावर फैक्टर कितना होगा? यूनिटी होगा दोस्तों, वन होगा, चाहे सीरीज हो चाहे पैरेलल हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, निम्न में से किस मोटर में क्रम विनिमय होता है? ऑप्शन ए है repulsion motor, shaded pole motor या कैपेसिटर मोटर या स्प्लिट फेस मोटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रम विनिमय जो नियम होता है ये किसमें होता है? ये होता है रिपल्सन मोटर में। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, रिपल्सन मोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू संस्थापन में विद्युत कार्य के आकलन करते समय electrician की संख्या का अनुमान लगाने के लिए पॉइंट की संख्या की गणना किस प्रकार की जाती है? तो अपना उत्तर निम्न क्रम में दीजिए। पहला है मेन बोर्ड के पॉइंट, स्विच बोर्ड के पॉइंट या अन्य उपकरण के पॉइंट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा फोर टू वन। क्या हो जाएगा? फोर टू वन। ठीक है, तो सबसे पहले अन्य उपकरण के पॉइंट, स्विच बोर्ड के पॉइंट और मेन बोर्ड के पॉइंट। तो यहाँ से सीक्वेंस बाय सीक्वेंस ये चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, एसी धारा मापक यंत्र की रेंज बढ़ाने के लिए शंट का उपयोग किया जाता है। तो शंट का गुण और जोड़ने की कौन सी विधि सही है? ऑप्शन ए है अधिक प्रतिरोध धारा मापक से समांतर में संबंध, ऑप्शन बी है अधिक प्रतिरोधकता धारा मापक में श्रेणी से संबंध, और सी है अधिक प्रेरण धारा मापक से श्रेणी में संबंध, फोर है कम प्रतिरोधकता धारा मापक के समांतर से संबंध। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शंट में क्या करते हैं हम, कम वैल्यू का रेजिस्टेंस यूज करते हैं जिसकी वैल्यू कम होती है, और ये करंट मापक की किसमें होता है, पैरेलल में होता है, ये हमेशा याद रखना है। ठीक है, तो ये किसकी बात की जा रही है, शंट की बात की जा रही है, अर्थात पैरेलल कनेक्ट करने की बात कर रही है। शंट यदि बनाना है तब के लिए क्या करेंगे, रेजिस्टेंस कम होगा और ये पैरेलल में कनेक्ट करेंगे जिसकी रेजिस्टिविटी कम होगी। मतलब कि इस टाइप से ये आपका रेजिस्टेंस है, कम वैल्यू का है और इसे पैरेलल में आपने जोड़ दिए इस टाइप से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आठ पोल प्रत्यावर्तक अल्टरनेटर के एक रिवॉल्यूशन में कितने विद्युत डिग्री मतलब इलेक्ट्रिकल डिग्री पार कर दिए जाएंगे? ऑप्शन ए है 360, 1440, 720 या 1080। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? दोस्तों इसका फार्मूला है और इसके फार्मूले से हम इसका मान निकालेंगे। तो इसका फार्मूला क्या होता है, ठीक है दोस्तों, इसका क्वेश्चन नंबर 46 का आंसर निकाल रहे हैं हम। तो इसका होता है theta mechanical into P equal two into theta electrical. अब हमें किसका मान निकालना है? थीटा इलेक्ट्रिकल का मान निकालना है। थीटा एम कितना है, यहाँ पर एक परिक्रमण बोला है तो 360 डिग्री होता है। पोल कितना दिया है, 8 दिया है, और ये टू इंटू थीटा इलेक्ट्रिकल दिया है। तो इसका ये जो दो है, इस दो को उठा के इधर ला देंगे, अपान में हो जाएगा ये दो। ठीक है दोस्तों, तो ये हो जाएगा 180। ठीक है, अठारह दो छत्तीस होता है ना, तो 180 हो गया। अब क्या करेंगे, 180 गुणित कितना करेंगे, 8 करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका 1440 डिग्री। तो ये सेकेंड आंसर हो जाएगा इसका 1440। ठीक है दोस्तों, आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट, एक प्रेरण मोटर अधिकतम मैक्सिमम पावर आउटपुट प्रदान करे, इसके लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? ऑप्शन ए है, ऑप्शन वन है क्या है, भार प्रतिरोध मोटर के अप्रगामी क्षरण प्रतिबाधा से अधिक हो। सेकंड है भार प्रतिरोध मोटर के अप्रगामी क्षरण प्रतिबाधा से कम हो। थर्ड है भार प्रतिरोध अप्रगामी क्षरण बाधा का अधिकतम शक्ति निर्गम से कोई संबंध नहीं। फोर्थ दिया भार प्रतिरोध मोटर की अप्रगामी क्षरण प्रतिबाधा के बराबर हो। अर्थात कि लोड रेजिस्टेंस जो है वो किसके इक्वल हो, लीकेज इम्पिडेंस के। तो लोड जो रेजिस्टेंस हो जाएगा आर एल, ठीक है, ये लीकेज इम्पिडेंस मतलब कि जेड एल के इक्वल होना चाहिए। तो ये दोनों के इक्वल में होगा तब की कंडीशन में क्या हो जाएगा, मैक्सिमम पावर आउटपुट होगा। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक दिष्टधारी मशीन डीसी मशीन की इफिशियंसी किस स्थिति में अधिकतम होती है? ऑप्शन ए है लव हानि घर्षण और पवन हानि घर्षण के बराबर। सेकंड देखेंगे हम, सेकंड क्या है, जब चल हानि स्थिर हानि के बराबर हो। थर्ड है लव हानि आर्मेचर ताम्र हानि के बराबर, और फोर्थ है यांत्रिक हानि क्षेत्र ताम्र हानि के बराबर हो। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन बी, चल हानि मतलब कि variable loss is equal to constant loss. जब variable loss equal to constant loss होगा, variable loss equal to constant loss होगा, तब डीसी मशीन की इफिशियंसी जो है वो अधिक होगी। Variable loss equal to constant loss, तब डीसी मशीन की जो है एफिशिएंसी वो मैक्सिमम होगी। ये हमें इस पॉइंट को याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, थ्री फेज संतुलित भार की शक्ति मापन करने पर वाट मीटर्स का पाठ्यांक डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू है। तो ये रिएक्टिव पावर कितनी होगी इसकी? एक तो थ्री फेस बैलेंसिंग लोड के लिए है, बैलेंसिंग लोड के लिए थ्री फेस, तो इसमें देख लेंगे हम सबसे पहले तो यहाँ पर W one upon W two, W one plus W two या थ्री रूट थ्री में W one minus W two या फोर में W one minus W two लिखा है। तो यहाँ पर थ्री फेज बैलेंसिंग लोड के लिए और पावर मापन के लिए डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू के बीच में जो रिएक्टिव पावर कितना होगा, तो स्वाभाविक सी बात है इसका थर्ड आंसर होगा, क्योंकि ये रूट थ्री में है, W one minus W two होगा। अब मैं बताता हूँ आपको कैसे होगा। अब ये होता कैसे दोस्तों ये बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि इसका जो फार्मूला है रिएक्टिव फार्मूला, रिएक्टिव पावर का फार्मूला क्या है, रिएक्टिव पावर का, तो रिएक्टिव पावर का जो फार्मूला है ये फार्मूला दोस्तों root three W one minus W two, ठीक है। वैसे ही एक्टिव पावर का भी फार्मूला है, तो एक्टिव पावर का फार्मूला क्या है दोस्तों, एक्टिव पावर का फार्मूला ये है W one plus W two, ये एक्टिव पावर का फार्मूला है। तो इस फार्मूले को आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये जो ट्राइंगल बनाएंगे आप, इस ट्राइंगल में आपको समझना पड़ेगा एक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर और एपरेंट पावर, ठीक है। तो ये जो के डब्ल्यू होता है एक्टिव, ठीक है, और ये होता है आपका रिएक्टिव, ये हो गया आपका एक्टिव पावर। चलो इसको फिर से बताते हैं हम इसको डायग्राम में, ये डायग्राम बन गया आपका, ठीक है दोस्तों। ये हो जाएगा आपका एक्टिव पावर, एक्टिव पावर, और ये एक्टिव पावर क्या हो जाएगा W one plus W two, इसे हम किसे में शो करते हैं, किलोवाट से। सेकंड हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका रिएक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर, और इसे कैसे शो करेंगे आप, इसे शो करेंगे root three W one minus W two से, और इसको शो करते हैं के वी ए आर, रिएक्टिव है ना इसलिए आर लास्ट में लग जाता है। इतना समझ में आ गया। थर्ड है ये आपका के V A, kilo volt ampere, तो ये एक्टिव हो गया, ये रिएक्टिव, तो ये हो जाएगा एपरेंट पावर, क्या हो जाएगा एपरेंट पावर, और ये इसे के वी ए में शो करते हैं। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। इस फार्मूले को याद रखना पड़ेगा दोस्तों आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आर्क वेल्डिंग के प्रसामनीकरण मतलब नॉर्मलाइजेशन का क्या प्रयोजन है? ऑप्शन है वेल्डिंग प्रक्रिया को सरल बनाना, स्थूल अपसामान्य संरचना का परिष्करण करने को, थर्ड है दरारों को रोकने को, और फोर्थ है कठोरता को नियंत्रित करने का, अर्थात कंट्रोल हार्डनेस। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्क वेल्डिंग की बात की जा रही है, और आर्क वेल्डिंग में जो नॉर्मलाइजेशन करने की जो प्रोसेस है ये दरारों को रोकने मतलब प्रिवेंट क्रैक को रोकने के लिए इसको यूज किया जाता है आर्क वेल्डिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन अब इसके बाद वाले वीडियो में देखेंगे हम। दोस्तों ये वीडियो कैसा पसंद आया हमें कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.